हलो वेलकम बेक तो चैनल तो दोस्तों स्वागत है आपका एक और शानदार वीडियो में तो जैसे कि आप मेरे पीछे देख सकते हैं काफी शानदार तरीके से हैं मकान आपको नजर आ रहे होंगे और जो भी मैं ख़ड़ा हूँ आप देख सकते हैं 22 की ये रोड रने वाली ह जो अपको एक बाल देख सकते हैं काफी शानदार लोकेलिटी है और जो लोकेशन का नाम रहने वाला है बिज विहार ये कोलोनी जो डेवलप की गई है ये पढ़ने वाला है आपका बिस्रिट मोड पर जो रहने वाली है एनस 91 उससे मातर 400 मिटर की दूली पर ये लोकेशन रहने वाली है काफी शानदार लोकेशन है अब मैं बात करूँ मेरे पीछी हैं पचास गच के तीन मकान आपको नजर आ रहे हैं जो बचे हैं उसमें से भी केवल दो रहे हैं क्योंकि कल ही एक डील हुई है जिसके अंदर एक मकान इसमें बिग गया है बाकी काफी आपके ब वेस्ट मिल रहा है और आपके बजेट में रहने वाला है ये और इसके आंदर खास बात के रहने वाल है अगाण्यार तक आपको ब्चाण जाने वाला को यह चे बांक औरкое बाल just तो दोस्तों आपको मैं दिखा रहा हूँ इस तरह का कुछ आपको design मिलने वाला है और यह सामने आप नजर आ रही होगे आपको कुछ भी यहां पर खड़ा कर सकते हैं यहां भी कुछ समान रख सकते हैं क्योंकि जीना है जीने के नीचे काफी अच्छा space यहां पर दिया गया है पचास गच के हिसाब से आपको काफी शांदार space मिल रहा है यहां पर एक बात खास बात के रहने वाली यह देखिए अगर आप इसको भी door को बंद कर देते हैं तो ब्रॉइंग रूम की बात करें तो यह देखिए पचास गच के मकान है लेकिन ड्रॉइंग रूम आप देख सकते हैं मैं एक बार उन्म में अंदर जाका है दिखाता हूं कितना बड़ा आपको ड्रॉइंग रूम मिलने वाला living area देखिए बहुत ही बड़ा living area मिल रहा है आप यहां पर अपना दिवान डाल सकते हैं सोफा दाल सकते हैं ऊपर देखिए वर्क कितना अच्छा किया गया है और सामने देखिए आपको कूलर के लिए और विंडो एसी के लिए स्पेस दिया गया है सामने आप रोड देखि रहे हैं 22-22 फुट की या रोड मिलने वाली है यह आपको फ्रेंट में गेट मिलने वाला है ड इने area के लिए बात करें यह दिए kitchen kitchen बहुत शांदार है पचास गज के मकान में इतनी बड़ी आपको kitchen मिल रही है जिसके अंदर modular kitchen आपको बनाके दी जारी यह देखें इस तरह की modular kitchen आपको मनाके दी जाएगी और सामने साथ यह देख सकते हैं यह आपको window दी गई है ventilation के जिसके अंदर ये देखें टाइल्स रागे दीजा रहें ऊपर वेंटिलेशन के लिए थोड़ा सा स्पेस दिया गया है इस तरह का आपको अटैच वाश्रूम बाथरूम मिल रहा है जो कि लिविंग एरिया के लिए यह है परसनली क्योंकि लिविंग एरिया वाले जो है वेंकान रहने वाला है इसके अंदर आपको अंदर अलमारी बना कर दिए यह देखें आपका अंदर वाले रूम से अटैच और अवर का कॉमन कह सकते हूं रोब के साथ आपको मिल रहा है और यह देखें तो इस तरह का आपको स्पेस मिल जाता है काफी शानदार मुझे यह घर लगा क्योंकि पचास कच के हिसाब साब को इतना अच्छा स्पेस मिल रहा है यहां पर लाइट की फिटिंग आपको सब कराके दी जाएंगी बाकि उपर चलते हैं उपर चलके आपको दिखा देते हैं तो देखें इस तरह का आपको कुछ यह जीना मिल जाएगा यहां पर इस तरह की लोकालिटी है और आप देख सकते हैं चारो तरफ काफी जाएगा है आपको पानी की फिटिंग कराके दी जा रही है और यह सामने का एरिया रहने वाला है तो सामने भी आपको यह कुछ इस तरह की रोड मिल जाती है और यह कुछ इस तरह का एरिया आपको मिलने वाला है और बात करें अगर आप चाहें प्लोट लेना तो प्लोट भी एवेलेबल हैं सामने आपको प्लोट मिल जाएंगे यह चाहते हैं आप अपना डिजाइन बनावाना तो उस तरह का डिजाइन भी हम बना के डेवलप करके आप दे देंगे तो दोस्तो मैंने आपको सारा ओबर दे दिया है सारी चीज़े आपको लिट्टेल में समधा दी हैं बाकी प्रैस की बात कर लेते हूं तो प्राइज का रहने वाला है 1916 रौपर, सब्सक्राइब दोस्तों काफी अच्छा ये प्राइज है जिसके अंदर आपका 80% तक का फाइनस की सुविदा भी आपको मिलने वाली है दोस्तों देरी ना करते हुए कुछी निमेंट्री बचेंगे केवल दो मकान अभी रह गए है और मौस्ट सारे सेल आउट हो चुके हैं अगर आपको कोई कोश्चन है तो आप मुझे कमान सेक्शन पूछ सकते हैं बाकि सारे इटेल्स आपको स्क्रीन पर नजर आ रही होंगी नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर भी आपको लोकेशन मिल जाएगी और सारी कोंटक इटेल्स मिलने वाली है तो चलिए मिलते हैं आ अब से अगली विडिया में तब तक के लिए टेक केर बुबाई